किसी गाउव में एक छोटी सी लड़की थी जिसका नाम नीमा था। नीमा बहुत ही प्यारी और होशियार थी। उसके पिता एक गाउव में एक किसान थे और उसकी माँ घर में रहकर अपना खुद का काम करती थी। वह सब अपनी छोटी सी दुनिया में बहुत खुश थी गाउव का जीवन और प्यार से भरी प्यारी सीजन गी। एक दिन नीमा अपने गाउव के जंगल में खेलने चली गई। जहां बहुत से सुंदर सुंदर जानवर थी बहुत से चिरिया चेहचा रही थी वह की सुंदरता देखते ही बनती है। जंगल में उसने एक चोटी सी बिल्ली को देखा। वह बिल्ली बहुत ही डरी हुई थी और चिला रही थी। नीमा ने उस बिल्ली को अपने पास बुलाया और उसे प्यार से स्पर्श किया। बिल्ली का दर कुछ हद तक कम हुआ और वह नीमा के पास बैग गई। नीमा ने बिल्ली को खिलाया और प्यार से उसके साथ खिला। बिल्ली भी नीमा के साथ खुश थी और उसे पसंद करने लगी जब रात हुई नीलम ने बिल्ली को अपने घर ले जाया नीमा बिल्ली के साथ बहुत खुश थी वह बिल्ली भी बहुत खुश थी उसे एक नए दोस्त मिल गई थी बिल्ली ने नीमा के घर में अपनी नए जगल को बहुत ही पसंद किया वह अपने नए घर में सुखी सुखी रहने लगी, नीमा भी खुश थी कि उसने बिल्ली को अपने दोस्त बनाया, आप तो नीमा और बिल्ली हमेशा साथ-साथ रहते और साथ-साथ खेलते खूब मस्ती करते साथ ही खाते सोते, कुछ दिन बाद गाउग में बहुत बड़ा मिला आया, नीमा और बिल्ली मे खिलोना खरीदा और उसे बिल्ली को दे दिया। बिल्ली ने खिलोनी को बहुत पसंद किया और उसे अपने साथ ले जाकर खेलने लगी। बिल्ली बहुत खुश थी उसे नीमा से बहुत प्यार और दुलार मिल रहा था यही और होती है असली दोस्ती। वो दोनों बहुत मुश्किल से निपटने की शक्ती दी इस तरह नीलम और उसकी बिल्ली ने एक बेहत प्यारी और अगुत दोस्ती की कहानी बया कर दी वे हमेशा साथ रहते थे और एक दूसरे के साथ अपने जीवन के हर पल का आनन लेते थे इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि दोस्ती में विश्वास और साथित्व का महत्व होता है चाहे जीवन की कितनी भी मुश्किले आएं अगर हमारे पास सच्चा और वफादार दोस्त होते हैं तो हम हर समस्या का सामना कर सकते हैं और खुशियों का साथ दे सकते हैं नीमा और बिल्ली की कहानी कहानी की मुख्य सीख यह है कि दोस्ती में विश्वास और सहानुभूती का महत्व होता है। नीलम और बिल्ली की अनूथी दोस्ती ने दिखाया कि जब हम दूसरों के साथ खुशियों और दुखों को साजा करते हैं, तो हमारा जीवन और भी सुन्दर और सम्रिध हो जाता है। दोस्ती हमें उप्तरदायत्व और सहयोग की भावना सिखाती है, और हमें अपने साथी का साथ हर समय देने की क्षम्ता देती है। इसलिए हमें हमेशा दोस्तों के साथ समय बिताना और उनके साथ हर मुश्किल का सामना करना चाहिए क्योंकि अच्छी दोस्त हमारे जीवन को सजीव और खुशाल बनाते हैं